Hello friends, welcome to hotel guruji channel. तो आज हम बनाने जा रहे हैं क्रिस्पी प्याज के पकोड़े शाम के टाइम चाय के साथ के लिए। तो चलो देखते हैं। जो मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो देखते हैं। ये ले लिया मैंने प्याज, ऑनियन, और प्याज को काट लें इस तरीके से। ये प्याज मैंने धो धा के रखा था पहले से ही, आप लोगों का टाइम ना वेस्ट करते हुए। और मैंने स्पीड भी बढ़ा रखी है। ये प्याज कट चुका है। ये डाल दी मैंने इसमें हल्दी, ये डाल दी हल्की सी लाल मिर्च पाउडर, नमक, ये डाल दिया मैंने इसमें हरा धनिया। हरा धनिया का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, बहुत अच्छी खुशबू आती है। पकोड़े हैं वो, किसी भी चीज़ में आप धनिया डाल सकते हैं। इंडियन में है, कहीं आप कॉन्टिनेंटल में चल जाएं। ये डाल दिया मैंने इसमें बेसन, ये डाल दिया मैंने इसमें हल्का सा मैदा। मैदे से पकोड़े ज़्यादा क्रिस्पी होते हैं, बेसन से कम होते हैं। मैदे से अगर आप पकोड़े में मैदा डालते हैं तो क्रिस्पी ज़्यादा होंगे पकोड़े, तो आप भी डाल सकते हैं हल्के सा मैदा। अब इसको मिला लिया मैंने, ये देख लीजिए, हल्का सा और डाल दिया, अभी कम पड़ गया था। ये हल्का सा मैदा, हल्का सा बेसन, हल्का सा पानी डाल देता हूँ। ये मैंने पानी डाल दिया हल्का सा। बेसन कितना चाहिए आप अपने हिसाब से देखें, ताकि वो इकट्ठा हो जाए। आप पकोड़े निकालें तो पकोड़े अलग अलग बिखरे ना आए, बाइंडिंग बोलते हैं जिसको, बाइंडिंग हो जाए पकौड़ा, बाइंडिंग हो जाए। देख लो होने लग गया है।
ये कर दिया मैंने इकट्ठा। अब इसको हम निकालेंगे। कढ़ाई में तेल गरम है। अब पकौड़े, छोटे छोटे पकौड़े, हाथ में पानी लगा लें तब निकालें पकौड़े, नहीं तो चिपक जाएगा हाथ में। पकौड़े निकालते समय हाथ में पानी लगा लें हल्का हल्का, और फिर इसको पकौड़ों को छोड़ें इसे। ये पकौड़े क्रिस्पी निकलेंगे और टेस्टी भी रहेंगे। इस तरीके से पकौड़े छोड़ लें तेल में। अगर आपको मेरी वीडियो देखनी पसंद है तो मैं इंस्टाग्राम पे भी पोस्ट करता रहता हूँ, आप वहाँ भी मेरे को फॉलो कर सकते हैं। लिंक मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, आप वहाँ से जा सकते हैं। बीच बीच में पकौड़ों को हिलाते रहें, इस तरीके से चला लें इनको बीच बीच में। यह देख लीजिए पकौड़े रेडी हो चुके हैं। ये हाफ डन है। फुल डन के लिए पकौड़े को हल्का सा इस तरीके से हाथ से दबा लें, ताकि जो इनके अंदर जो कच्चापन होगा वो फुल डन में पक जाएगा पूरा। तो आप भी इस तरीके से हल्का सा दबा दें हाथ से। ये देख लीजिए इस तरीके से हो जाएंगे पकौड़े। आप इस तरीके से देख लीजिए पकौड़े रेडी हो गए हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करें और कमेंट ज़रूर करें नीचे। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।